इस मूवी के शुरू के दो पार्ट के बाद ये जो वाला थर्ड पार्ट है मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया नमश्कार दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं वार फोर दी प्लैनेट फोर दी एप्स काफी लंबा नाम हो गया ना इस मूवी के जो फर्स्ट पार्ट में एक जो समराज्य के उत्पत्ति होती है वानरों की और फिर जो फिर जो सैकिंद पार्ट के अंदर इंसन और वानर के बीच में जो लड़ाई स्टार्ट हो जाती है third part में उसकी को continue रखा गया है यानि बहुत जादा खुबसूरती से first part और second part को बड़ी ही अच्छे से justify करती ये movie है अच्छा लगा इस movie को ऐसी sequence में देखकर कहीं से लगा नहीं कि हम कुछ अलग से देख रहे हैं बहुत अच्छे से direct और कहानी इतनी अच्छे से लिगी गई है न कि आपको ये तीनों part में मुझे खैर second part की मैं जो review किया था second part का तो मैंने उसमें कहा था कि थोड़ा बहुत हम connect नहीं हो पाते लेकिन third part उसकी भी कमी को पूरा कर देती है यानि ये first part जितना आपको पसंद आता है बुना गया है तो अब third part में forge आ चुकी है तो जो वो है Caesar को ढूंड रहे हैं और Caesar को वो मारना चाते हैं क्योंकि एक leader को अगर आप मार देते हो तो बाकी जो जूंड है वो अपने आपी खतम हो जाता है तो ऐसा होता है तो वो इसलिए Caesar को मारना चाते हैं वो उन्होंने operation चलाया होता है और Caesar को मारने के लिए अब इस बात इंसानों का साथ दे रहे हैं कुछ वानर जो second movie में कुबा जो मारा था Caesar और कुबा के बीच में जो लड़ाई हुई थी तो कुबा को कुछ लोग मानते थे अपना लीडर मानते थे तो अब कुछ लोग नहीं कुछ वानर जो थे वो कुबा को अपना लीडर मानते थे तो वो वापस तो Caesar के पाथ जाना नहीं चाते थे इसलिए वो इनसानों के साथ मिल गए और तो उनकी help करके वो Caesar को मारना जाते थे ताकि सीजर खतम हो जाए, इंसान सब वानरों खतम करते, उनी को छोड़ते, तो कुछ एक ऐसी कलत फैमी वो रहकर सीजर को मरवाने पे तुले हुए थे इस मूवी के अंदर जानवरों का जो वानर है, वो बहुत ही एक दूसरे के परती इतने मददकार, इतने ख्याल रखने वाले, और किवल अपने ही अपने ही परजाती, यानि अपनी ही कमुनिटी के परती नहीं, बलकि दूसरी कमुनिटी के परती भी उनको बहुत द्यालू दिखाया गया है, और वहीं अगर इंसान की करें इंसान को तो अपनी ही कम्मुनिटी का इसमें दुश्मन और वानरों के परती तो उविसली फर्स्ट पार्ट सी वो चलता रहा तो उसी को वो कंटिन्यू रखा है उन्होंने दुश्मनी को और जादा बढ़ाया इसमें इस मुवी में सबसे खुबसूरत बात मुझे एक प्रकार्ट जो लगी मैं वाप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहूँगा तो इस मुवी में जो सिपाई है उनका कर्नल है तो कर्नल जब मर रहा होता है तो वो एक बात बोलता है की इंसानों ने इस परकरती के नियमों के साथ चेड़-चाड़ की अगर वो ऐसा चेट-चाड़ नहीं करते तो आज परकरती उनके साथ ऐसा मजआख नहीं कर रही होती या फिर कहेंगे कि परकरती आज अपना बदला नहीं रहा रही होती क्योंति इसमें इनसानों को मरते हुए दिखाया गया और आज वो परकरती उनके उपर तूट पड़ी है अपना जो उन्होंने छेड़ चाड़ की थी आज वो उनसे वापस ले रही है तो इस थर्ड पार्ट के अंदर एक वाइरस जो सेकंड पार्ट में फैला हुआ था वही है लेकिन इसका जो है वो अब सरंचन आया यानि धांचा अब बदल चुका है इसका रूप बदल चुका है कि पहले ये इनसानों को मार रहा था लेकिन अब ये इनसानों को मार नहीं रहा अब इसमें इनसानों में कुछ चिंजिस हो रहे हैं किसी के वाज चली किसी की कि हर किसी के वाज चली जाती है और उनके अंदर कुछ और बदलाव आ जाते थे वो खुँखार होने लग अपी को पाय। मुझे पता है कि तुम्हारे दिमाग में कौन से वाइरस का नाम आ रहा है तो करनल अब क्या कर रहा है कि अपनी एक फोज अलग से त्यार करने में लगा हुआ है ताकि वो उन इंसानों को भी मार सके जिनके अंदर ये वाइरस है जिसके अंदर भी जिकता है तो वो उनको गोली मार दे रहा है कुछ इनसान कह रहे हैं कि इस बिमारी का इलाज है और वो करनल के विरूद कड़े है और कुछ लोग करनल के समर्थन में कड़े हैं वो कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं है बहकाया जा रहा है कोई इलाज नहीं है लोगों को मारना ही होगा जिनके अंदर ये वायरिस पाया जा रहा है तो अब कुछ ऐसे लोग जो करनल का विरोध कर रहे हैं और कुछ ऐसे लोग जो करनल का समर्थन कर रहे हैं तो अब लडाई को बहुत बड़ा कर दिया गया है. तो करनल एक मिशन ओन कर रखा होता है, जिसमें सीजर को मारना होता है. एट लिस्ट उनको सीजर के ठिकाने का बादा चलता है. तो करनल अपने सिपाईयों के साथ वहां पर जाता है, और Caesar के बच्चे और उसकी पत्नी को मार देता है ऐसे Caesar समझ के उसने सोचा वो Caesar है लेकिन वो Caesar नहीं होता है Caesar बच जाता है और Caesar अब गुसे में आकर इस करनल के पीछे चल देता है उसको मारने के लिए और अपने जुंड को कहता है कि तुम ये जगां छोड़कर किसी और जगां चले जाओ क्योंकि अब इनसान इसको तबाह करने वाले है और कुछ एक वाइनर Caesar के साथ जाते हैं उसकी हेल्प करने के लिए और बाकी जितने वाइनर बच जाते हैं वो अपने लिए एक अलग जगां डूडने के लिए चले जाते हैं अब जब वो Caesar करनल के पीछे जाता है तो उनको पता चलता है कि करनल यहां से जा चुका है कहीं और किसी एक किले नुमा जगां पे गया है जहां पर कुछ कंस्ट्रक्शन काम चल रहा है और वहां पर अब लड़ाई होने वाली है जो इनसान करनल के खिलाफ है वो वहां पर आने वाले हैं वहां पर लड़ाई होने वाली है तो Caesar अब करनल को ढूंडते ढूंडते उसके ठीकाने पे पहुंचते है और वहां जाके वो यह देखते है कि जो जुन्ड वो छोड़के गया था वो सारा का सारा इन्होंने करनल और करनल की सिपाईयों ने पकट लिया है वहां पे इनको बंदी बना के रखाय गया है उनसे जबरदस्ती काम करवाया जा रहा है बड़ी बड़ी दिवारे बनवाई जा रही है ताकि जो लोग आ रहे हैं बहुत बड़ी सैना में आ रहे हैं बहुत बड़ी तादाद में आ रहे हैं ताकि उनसे अपने किले को बचा सके आखिर का सीजर भी इसमें पकड़ा जाता है उनको बचाने के चकर में सीजर को पकड़ लिया जाता है तो अब Caesar के कुछ एक साथी जो होते हैं वो Caesar की मदद करते हैं वो Caesar को बाहर निकालते हैं बाकी सारे वानरों को बाहर निकालते हैं और इतने में लडाई स्टार्ट हो जाती है कि दूसरे जो इनसान होते हैं वो यहाँ पर आ जाते हैं करनल को मारने के लिए मरते हैं और एड लास्ट में एक बहुत बड़ा बरफ का तुफान आता है जिसमें सारे इंसान दब के मर जाते हैं केवल वानर ही बचते हैं और इस मुवी में सबसे दुकत गटना यह होती है कि इसके एंडिंग में सीजर की भी डेथ हो जाती है और जब आप इस मुवी के त सब नहीं होना चाहिए था लेकिन क्या करें शायद डिरेक्टर राइटर का यही था और कहेंगे कि इसे ही और खुबसूरत बनाती है यह मुवी को मेरी तरफ से इस मुवी को मैं देना चाहूँगा 8.5 आउट और 10 स्टार मुझे मुझे बहुत पसंद आई बेशक आप लो